हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नाइन्थ क्लास का एक नया topic, is matter around us pure से एक नया टॉपिक जो कि अपने पास type of solution. Type of solution की अगर हम बात करते हैं तो अपने पास सॉल्यूशन थ्री टाइप्स का मिलता है, true solution, colloidal solution and suspension solution. ठीक है, दिखाई दे रहा है, ये रहा है अपने पास। चलिए ठीक है, तो अपने पास तीन टाइप्स का होता है। अब हम वन बाय वन तीनों को डिस्कस करेंगे और तीनों में डिफरेंस देखेंगे क्या डिफरेंस होता है। चलिए वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं हम तीनों को। सबसे पहला अपने पास ट्रू सॉल्यूशन। ट्रू सॉल्यूशन क्या होता है? एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है जहाँ पर दो से दो और ज़्यादा सब्सटेंस आपस में मिलते हैं। अब होमोजीनियस मिक्सचर क्या होता है? होमोजीनियस मिक्सचर बेटा वो मिक्सचर होता है कि जहाँ पर आपको पूरे के पूरे सॉल्यूशन में, उस मिक्सचर में जो भी आपने कंपाउंड डाला है उसकी प्रॉपर्टी सभी जगह सेम मिले। जैसा कि आपने, उम, क्या कर दिया, नमक डिसोल्व कर दिया किसमें, पानी में, और अब आप उसको टेस्ट करके देखते हो। अब जब आप ऊपर से एक घूंट पी के देखते हो तो उसका भी ऐसा ही टेस्ट मिलेगा, और चाहे आप उस गिलास के बिल्कुल नीचे की एक घूंट पी के देख लेना, उसका भी टेस्ट सेम मिलेगा। तो अब हम ये बात बोल सकते हैं कि जो हमने एलिमेंट्स डाला, वहाँ पर कंपाउंड डाला, उसका पूरे के पूरे सॉल्यूशन में एक जो कंपोजिशन थी वो क्या थी, सेम थी, इसलिए उसको हम बोलते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। तो अब अपने पास होमोजीनियस मिक्सचर होता है ट्रू सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन दो टाइप्स, दो अपने पास कंपाउंड, अ, कंपोनेंट होते हैं जिनसे मिलकर बनता है, एक सॉल्यूट होता है, दूसरा सोलवेंट होता है। सॉल्यूट वो होता है जिसकी कम अमाउंट ली जाती है और सोलवेंट वो होता है जिसकी ज़्यादा अमाउंट ली जाती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसा कि आप नींबू पानी बनाते हो, नींबू पानी बनाते हो तो उस टाइम क्या होता है आपके पास, आप ऐसा ही तो करते हो, नींबू पानी बनाते हो तो क्या करते हो आप, आपको देखने को क्या मिलता है, आप देखते हो बेटा कि जो नींबू है और क्या लिया, शुगर लेते हो, चीनी लेते हो और नमक लेते हो, वे क्या होते हैं, वे होते हैं सोल्यूट आपके, और जो पानी होता है वो क्या होता है, सोलवेंट होता है। तो इस प्रकार से जब दोनों तैयार हो जाते हैं, मिलके तैयार हो जाते हैं, तो उस टाइम आपका सॉल्यूशन तैयार हो जाता है। अब एग्जाम्पल है salt in water, sugar in water. Property की बात कर लेते तो होमोजीनियस मिक्सचर तो होगा ही, ये बात हमने बता दी क्या होता है। पार्टिकल को आप ऐसे देख नहीं सकते कि आपने डिसोल्व कर दिया और आप देखना स्टार्ट कर दो कि नमक का पार्टिकल कहाँ है, नमक दिखाई दे रहा है, क्या ऐसा होता है? नहीं होता ना। तो बेटा इसीलिए उसको बोलते हैं ट्रू सॉल्यूशन, वो दिखाई नहीं देता। कहीं आप चीनी को ढूँढने लग जाओ घोलने के बाद, ऐसा नहीं होता, ठीक है। Particle can separate by filtration, आप कांट सेपरेट बाय फिल्ट्रेशन। आप ऐसा नहीं है कि आपने कोई फिल्टर पेपर लिया, ठीक है, कोई छलनी ली, आपने उसको फिल्टर करना स्टार्ट कर दिया और आपको नमक अलग मिल जाए और जो पानी है दोबारा से वो अलग मिल जाए, चीनी अलग मिल जाए, क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता, इसलिए उसको बोलते हैं ट्रू सॉल्यूशन।
कोलोइडल सॉल्यूशन की अगर मैं बात करता हूँ, कोलोइडल सॉल्यूशन की बात करते हैं, एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। हेट्रोजीनियस का मतलब है कि आपके पास कंपोनेंट जो होंगे उनका अलग-अलग टेस्ट मिलेगा आपको। जैसा कि आप, हम बात कर लेते हैं कैसे, हम जैसे कि starch in milk, air containing dust की बात कर लेते हैं। हवा के अंदर डस्ट पार्टिकल है, जब आप कई बार आंधी आ जाती है तो वो जो पार्टिकल्स होते हैं डस्ट पार्टिकल अपने अंदर चले जाते हैं, आपको अलग ही लगता है। कई बार मुंह में चले जाते हैं तो आपको अलग अलग सा क्या लगता है कि, अ, करकराहट बोलते हैं ना हिंदी में, ठीक है, ऐसा ही होता है कि वो आपको अलग सी फीलिंग आती है कि उस एयर की अलग होती है वहाँ पर प्रॉपर्टी और उसकी अलग होती है, तो आपको अलग से मिल जाती है कि दोनों की प्रॉपर्टी अलग है, इसलिए उसको बोलते हैं हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अब इसके एग्जाम्पल स्टार्च इन वाटर या फिर मिल्क है। अब कहोगे सर मिल्क कैसे हो सकता है? मिल्क बेटा क्या होता है, मिल्क के अंदर पानी भी होता है कुछ एक, इसके अलावा साथ के साथ उसमें क्या होता है जो फैट भी होता है, ठीक है, क्या होता है उसके अंदर फैट भी होता है, बट वो अपने को दिखाई नहीं देता। प्रॉपर्टी क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है, particle can seen can't seen by naked eye, आप उनको ऐसे आंखों से नहीं देख सकते कि आप, अ, मिल्क के अंदर फैट को देखना स्टार्ट कर दो कि आपको घी दिख जाए वहाँ पर, ना ही आप हवा के अंदर जो पार्टिकल्स अब भी यहाँ पर होंगे अपने को दिखाई नहीं दे रहे, अपने को दिखाई नहीं दे रहे, तो वो भी क्या अपने पास वो पार्टिकल्स हैं, तो वो भी एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, उसको आप कोलोइडल सॉल्यूशन बोलते हो। पार्टिकल को आप फिल्ट्रेशन से सेपरेट नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है कि आपने, अ, कोई फिल्टर पेपर लिया और दूध ऊपर डाल दिया और आपको घी ऊपर मिल जाए और नीचे की तरफ आपको अलग से वाटर सेपरेट हो जाए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो solute particle do not settle down, और कभी ऐसा भी नहीं होता कि जो सॉल्यूट के पार्टिकल्स होंगे जो कम अमाउंट में होंगे वे नीचे बैठ जाएं। कभी ऐसा देखा है कि आपने हवा के में जहाँ पर कोई पार्टिकल्स है आपको यहाँ पर दिख जाए कि नीचे की बहुत सारे पार्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, नहीं, कहीं ना कहीं वे पार्टिकल्स यहीं पर मूव करते रहेंगे। इसी प्रकार से अगर मैं इसी की मिल्क की बात कर लेता हूँ, आपको ये नहीं मिलेगा कि नीचे की तरफ फैट जमा हो जाए और ऊपर ऊपर आपको पानी मिल जाए, ऐसा नहीं होता ना, तो इसलिए उसको कोलोइडल सॉल्यूशन बोलते हैं। अब जैसा कि particle scatter a beam of light passing through the solution, जो सॉल्यूशन होगा जब उस सॉल्यूशन से आप जैसे लाइट पास करोगे, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हो, तो वो पिक्चर में आप, आपको दिखाई दे रहा है कि किस प्रकार से वो जो सॉल्यूशन है वो क्या करता है, उसको लाइट को स्कैटर कर देता है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि वे वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। अब अब मैं नेक्स्ट की बात कर लेता हूँ सस्पेंशन की। सस्पेंशन अपने पास क्या होता है? सस्पेंशन भी अपने पास एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है, सेम एज इट इज जैसे ये था, बट ये जो सस्पेंशन होंगे उनसे बड़े पार्टिकल्स के होंगे। ये क्या होंगे, बड़े पार्टिकल होंगे इनके कंपैरिजन में। अभी यहाँ पर जैसे कि chalk in chalk powder in water, जैसे कि चौक आपने पीस के पानी में डाल लिए, या फिर सैंड किसमें, वाटर में डाल ली। अब जब मिट्टी वाला पानी होता थोड़े टाइम के बाद आप देखोगे कि वे नीचे बैठ जाते हैं, आपको अलग से दिखाई देते हैं। चौक का पाउडर, जो चौक पाउडर होगा वो पानी के अंदर अलग से दिखाई देगा। तो प्रॉपर्टी में यही कहता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर होगा।
Can seen by naked eye, आप देख सकते हो उसको, आराम से देख सकते हो, मिट्टी आपको पानी में दिखाई दे जाती है। Particle can separate by filtration, अगर आप फिल्टर पेपर का यूज़ करके उनको अलग सेपरेट करना चाहो तो आप अलग निकाल सकते हो। सोल्यूट पार्टिकल सेटल डाउन, जो पार्टिकल आपने उसके अंदर डिजोल्व किए थे, जो आप डिजोल्व करने की कोशिश करें, जैसे कि चाक पाउडर है, वे थोड़े टाइम के बाद पानी में नीचे बैठ जाएंगे, ठीक है। Particle scatter a beam of light, ठीक है, जैसा कि आपने किसमें कोलोइडल में पढ़ा था, इसी प्रकार से जो पार्टिकल होंगे वे क्या करेंगे, बीम ऑफ लाइट को, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, बीम ऑफ लाइट को क्या कर देंगे, स्कैटर कर देंगे। तो ये था अपने पास आज का टॉपिक, जो कि था अपने पास सॉल्यूशन के type, true solution, colloidal solution और सस्पेंशन सॉल्यूशन, ठीक है। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।